नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर एक बार फिर आपका स्वागत है। आज हम आपको बताएंगे, सिखाएंगे ऑयल सील पंखा की फुल रिपेयरिंग। आप देख सकते हैं इसमें यहाँ पे बेयरिंग अपनी प्ले बता रहा है, तो हम इंजन पूरे पंखे की रिपेयरिंग हम आपको दिखाएंगे, कैसे रिपेयरिंग होती है, क्या-क्या इसमें बदला जाता है, क्या-क्या सावधानियाँ बरतनी पड़ती हैं। तो इस सारी जानकारी हम आपको देंगे। बने रहिए, हमारा पूरा वीडियो देखें, तभी आपकी समझ में आएगा क्या इसमें दिक्कत होगी। तो हमने पंखा बॉडी से मैंने खोल लिया है, अब इसमें ही सारा मटेरियल इसमें लगाना है, बनाना है, सारी कारीगरी इसी में हमको करनी है। तो पहले तो हम इसको, इसका जो फ़ैन होता है, पंखा इम्पेलर बोलते हैं इसका, इसकी ये बोल्ट जो होता है ये उल्टा चूड़ी को खुलेगा। तो पहले ये हम आपको बता दें, सभी पंखों में ज़्यादा से ज़्यादा ये उल्टा ही चूड़ी को खुलता है। उल्टा जिस तरफ को पहले कुछ बोल्ट टाइट किए जाते हैं उस तरफ को ये बोल्ट खुलता है। तो आप देख सकते हैं अभी मैं इसे 25 नंबर के रिंग पाना से खोलूँगा। थोड़ा टाइट होता है, पानी की वजह से टाइट हो जाता है, तो खोलने में थोड़ा दिक्कत भी हो सकती है।
चोट बहुत आराम।
आराम से इसे खोल लीजिए।
अरे इतने तो फ़ील्ड मार्शल टूटी को सर हथौड़ी तो मारी खट
और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।
कुछ हल्को है तो बहुत मोटा।
और कोई दोस्त और साथी परेशान है तो उसे इस वीडियो के ज़रिए आप उसे समझाने का प्रयास करें। कोई समस्या हो रही है तो हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। तो हमने ये बोल्ट को मैंने खोल लिया है और थोड़ा हल्की चोट लगाने के बाद में इसे हम निकालेंगे। पहले हम इस तरफ की ये, ये तुकनिया साइड प्लेट खोल देंगे का-, ताकि पीछे की तरफ धुरा बढ़ सके और इन, इन धुरा पे हल्का चोट लगा के पीछे की तरफ धुरा हटाया जा सके। अब इस तरफ से हम हल्का ठुकाई करेंगे, थोड़ा देख सकते हैं पीछे की तरफ बैक हो, हो गया है। तो हम ये तिकुनिया भी खोल देंगे यहाँ पे।
हाँ चले बैठे और का।
ये 13 नंबर की चाबी से आप खोल सकते हैं इससे पहले। तो हम इम्पेलर में हल्का वही जो मैंने नट खोला था, तो मैंने धुरा पे थोड़ा नट लगा के, नट लगा के इसी पे हल्का हथौड़ी की मदद से इसमें चला दीजिए। तो हमने निकाल चुका है हमारा इम्पेलर जो पंखा होता है। देख सकते हैं आप इसमें यहाँ तक ग्रीस निकल आई है इसमें।
और इसमें जितनी पंखड़ियाँ ज़्यादा होंगी उतना ज़्यादा पानी उठाने का प्रयास करेगा, क्योंकि इस, इसका प्रेशर ज़्यादा होता है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं अब धुरा पे जहाँ पे आयल सील जो लगी होती हैं वहाँ हम आपको क्लियर दिखाते हैं। देख सकते हैं कितना ग्रीस बाहर निकल आया है और पंखे में भी जंग लग चुका है धुरा में। जो धुरा साफ्ट है, पंखा साफ्ट, उसमें जंग भी लग चुका है, शायद ज़्यादा दिनों से खड़ा हुआ था। तो अब हम पीछे की तरफ बैक कर लेंगे। पीछे की तरफ ये हमारा निकल आया पूरा पंखा साफ्ट, जो साफ्ट बोलते हैं धुरा साफ्ट, इसे हम देखते हैं क्या इसमें एक हमारा बैरिंग अंदर ही रह गया है, क्योंकि पंखे में बैरिंग सीट जो है वो बहुत ज़्यादा ढीला पड़ चुका है, तभी ये आगे पीछे की तरफ भग रहा है। यहाँ पे भी इसकी चाल देख सकते हैं आप, और वहाँ पे भी आयल सील सीट पे कुछ कटिंगें बन गई हैं चलते चलते और बैरिंग सीट ढीला हो गया है। तो पहले हम ऐसे इसे निकालते हैं, थोड़ा हथौड़ी की मदद से साफ्ट को तिकोनिया से अलग करने के लिए। देख सकते हैं किस प्रकार की ये हमारा साफ्ट और धुरा अलग-अलग हो चुका है, ये देख सकते हैं आप। ये बैरिंग देख सकते हैं आप, इसी कितना ये आयल सील जो है जो बाहरी साइड में तिकोनिया के जस्ट वाली प्लेट की है। और ये बैरिंग देख सकते हैं इसमें भी प्ले हो गया है। प्ले होने से आपकी आयल सील जल्दी जल्दी ख़राब होने लगती हैं। तो अगर आपकी बैरिंग में प्ले है तो आप बैरिंग बदलने का पूरा पूरा प्रयास करें। और इसकी हम सफाई भी अच्छी तरह करेंगे, क्योंकि इसमें सारा ग्रीस पुराना निकाला जाएगा और नया ग्रीस डाला जाएगा। ये इसका आयल सील है, देख सकते हैं आप इसी नाप की। ये इसमें काला काला ग्रीस, ग्रीस भी सारी ग्रीस ख़राब हो चुकी है, तो इसकी ग्रीस की भी रिप्लेसमेंट करेंगे, नया ग्रीस डालेंगे। ये हमने नया धुरा सिलेक्शन किया है, आप देख सकते हैं पूरा धुरा फिक्स नाप के ही इसमें फिट करें। उन्नीस बीस थोड़ा भी चेंज हो सकता है, मगर ज़्यादा चेंज नहीं होगा। थोड़ा चेंजिंग है तो आप एडजस्ट कर सकते हैं अगर आप कारीगर हैं तो। आयल सील को ऐसे धीरे धीरे निकाल दीजिए। देख सकते हैं आप कैसे निकाली जा रही हैं आयल सील। ऐसे ही आपको निकालनी है और कोई ऐसा कोई तरीका नहीं जिससे आप सावधानी से निकाल सकें। इसमें ज़बरदस्ती निकालना पड़ता है आयल सील को। अब हम बैरिंग को निकालेंगे। बैरिंग हमारा एक अंदर ही रह गया था, तो उसको बैरिंग को निकाल लें, फिर हम आपको भी दिखाते हैं बैरिंग बाहर, उसको भी ये देख सकते हैं आप, हमारा बैरिंग भी निकल आया है।
दरअसल ढीले जब सगरो चल जाए तो ढीले हो जात मामला
तो हम अच्छे से इसकी सफाई करते हैं, फिर पूरा पंखा हम आपको कंप्लीट करके दिखाएंगे, फिटिंग करके। इसमें हम आपको कोई कमी नहीं छोड़ेंगे, बैरिंग भी नया डालेंगे, आयल सील भी नया डालेंगे। इसमें नंबर कुछ क्लियर नहीं हो पा रहा है तो हम नया आयल सील का जो नंबर लगा होता है इसमें, उसको नंबर दिखाने का हम प्रयास करेंगे आपको। और देख सकते हैं ये हमारा आयल सील, इसमें चार लगनी है, तीन भी लगेंगी, तीन लगेंगी, चार मैंने रखवा ली हैं क्योंकि टूट फूट हो सकती है। चौबीस पैंतालीस दस इस नंबर का आयल सील इसमें लगेगा। देख सकते हैं सभी में यही नंबर होगा, चौबीस पैंतालीस दस, चौबीस पैंतालीस दस। तो इन साइज़ के पंखों में चौबीस पैंतालीस दस आने के ज़्यादा चांसेस नहीं। आप देख सकते हैं कैसे आयल सील को हम फिट बैठा रहे हैं। लिस्टर का पुराना वाल से आप सेटिंग कर सकते हैं सीधा, और देख सकते हैं कितना अच्छा सेट बैठाने में अच्छा रहता है और सीधा आयल सील अपनी सीट पे चला जाता है। अब दूसरा नंबर हम आयल, दूसरा भी आयल सील ऐसे ही आपको ले जानी है हल्की हथौड़ी की मदद से, फिर आपको वाल के सपोर्ट से आपको अंदर तक पहुंचाना है। हल्के हल्के आप देख सकते हैं। अब इसमें एक आयल सील और, और ही आएगी बस, दूसरा चौथा नहीं आएगा क्योंकि इसमें तीन ही आयल सील लगी होती हैं, किसी किसी के में चार में भी होती हैं। तो यहाँ पे एक भी हो, दो भी हो सकती हैं, तीन भी और चार भी। ये हमारा आयल सील फिट बैठ चुका है, आप देख सकते हैं। आयल सील हमारा फिट हो चुका है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। और जो नंबर का मैंने आयल सील डाला था वो भी देख सक आपको बता चुके हैं। तो हमारा पंख जो बॉडी में आयल सील बिठाना था वो बैठा गए। ये हमारा नया ग्रीस भी हमने निकलवाया है और ये हमारा बैरिंग भी आ गया है, आप देख सकते हैं नया बैरिंग मैंने निकलवाया है। अब इसे हम क्लियर करके दिखाते हैं किस नंबर का है, किस कंपनी का है। आप देख सकते हैं एनबीसी दिख रहा है इसमें, यहाँ पे ये एनबीसी दिख रहा है, देख रहा होगा। और यहाँ पे अट्ठानवे तीस पाँच एम इसका साइज नंबर है। फिलहाल सभी पंखों में साइज अलग-अलग हो सकता है, इसके लिए हमें खेद है, सभी में साइज अलग-अलग होता है। इसका भी हम आपको नंबर दिखाने का प्रयास करेंगे। चौबीस सैंतीस आठ शायद था।
तो सभी में हम सबको हम फिट करने के लिए हम तैयार हैं। अब इसमें हल्का ग्रीस लगा दिया है हमने। तो पहले हम आगे वाला हल्की छेनी की मदद से बैरिंग को अपनी जगह पे ठीक सीट पे बिठा लेंगे, बाहर ही इनको फिट कर लेंगे। ये हमारा एक आगे का बैरिंग फिट हो चुका है और दूसरा बैरिंग भी हम बाहर ही फिट कर लेंगे, क्योंकि अंदर ठुकाई में प्लेट बॉडी फटने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। तो बाहर ही अगर ऐसा काम कर लेते हैं तो आपका ये नुकसान बच सकता है। वीडियो अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। पूरा वीडियो देखिएगा, वीडियो लंबा भी हो सकता है। आपको पूरे प्रोसेस दिखाने के लिए हमने इतना बड़ा वीडियो तैयार किया है ताकि आपको समझ में आ सके। तो हमारा दोनों वायरिंग फिट हो चुके हैं, देख सकते हैं आप। अब हमें ये फिट करने का मौका नंबर आ गया है समय। तो हल्का हल्का ग्रीस आगे लगा लीजिए, जो आयल सील की जगह पे धुरा रहता हो, जो सॉफ्ट है, जो आयल सील पे रहता है, वहाँ पे ग्रीस लगा लीजिए ताकि गर्म होके यहाँ पे आयल सील आपकी ख़राब ना हो। क्योंकि पहले सूखा इंजन चला जाया जाता है, ट्रायल कर दिया जाता है, उसके बाद में पानी, तब तक आयल सील फट सकती हैं। तो ग्रीस लगाने से हल्का चिकनाई बना रहता है। तो देख सकते हैं हमारा ये इतना आधा धुरा रोक के अब यहाँ से आप पूरा ग्रीस को भर दे दीजिए, क्योंकि बाहर से ग्रीस भरने में थोड़ा दिक्कत हो जाती है। तो पंखा जब खुलता है तो ऐसे ग्रीस को अगर आप भरते हैं तो आपका पूरा ग्रीस आधा किलो जो होता है तो आधा किलो पूरा इसमें चला जाएगा। 500 ग्राम का ग्रीस का डब्बा है जो, इसमें पूरा ग्रीस को हमें फिट करना है। बाहरी साइड से आप पूरा ग्रीस नहीं भर सकते, ये तो हम भी कर चुके चुके हैं। या तो ग्रीस गन हो आपके पास, उसी से आप फिट कर पाएंगे। हाथों से बाहर से ग्रीस पूरा नहीं भर पाएंगे। ग्रीस हमारा भर चुका है, देख सकते हैं आप। थोड़ा थोड़ा दबाते जाइए और ग्रीस को अंदर भी साथ में ही दबाते जाइए, क्योंकि ग्रीस जितना अच्छा रहेगा उतने दिन ज़्यादा पंखा चलेगा। क्योंकि इसमें आयल सील बोलते हैं तो ग्रीस के सारे पूरा सिस्टम चलता है। ग्रीस में अगर कोई दिक्कत है तो आप में दिक्कत हो सकती है। तो हमारी ग्रीस पूरा भर के हम देख सकते हैं हमारा बैरिंग भी अपनी जगह पे पहुंच चुका है। अब हल्का हल्का बैरिंग थोड़ी थोड़ा छेनी की मदद से यहाँ पे हम इसको सेट कर देंगे। अब यहाँ पे थोड़ा हमारा बैरिंग जो धुरा हल्का ज़्यादा था तो यहाँ पे थोड़ा बैरिंग ऊपर की तरफ बराबर प्लेट के जस्ट में, और इसकी कोर थोड़ा ओवर है। तो इसकी कोर पे हम थोड़ा जैन डोरी, ग्लैन डोरी जो आती है हल्की वाइट वाली, तो उसको हम लपेट के इसको प्लेट को हम अपनी जगह पे फिट कर देंगे ताकि हल्का दबाव बैरिंग पे बना रहे और टाइट भी ना हो।
तो इस तरफ से हमारा तो सिस्टम फिट हो चुका है, आप देख सकते हैं। और टाइट थोड़ा भी हो सकता है क्योंकि नया ऑयल सील, नया धुरा, नया बैरिंग है तो थोड़ा टाइट होने के चांसेस हैं। तो इसमें आप ये ना समझें कि इंजन टाइट हो गया है तो ख़राब भी हो जाएगा। तो हमारा तिकोनिया भी जो लगाया है, जो कपलिंग के लिए इसे यूज करते हैं। तो इस तरफ का साइड जो हमारा है, इस तरफ का साइड जो है इसे टाइट कर देंगे। और हमारा इस साइज में अब हम इम्पेलर की तैयारी करेंगे, जो पंखा होता है पानी के लिए, इसको हम यहाँ पे फिट करेंगे। कैसे आपको फिट करना है ये भी हम आपको बताएंगे। पूरा वीडियो दिखने, पूरा वीडियो देखें ताकि आपके समझ में आ जाए। इसमें देख लीजिए, इसमें जो चाबी लगा होता है, वो चाबी लगा के इसको इम्पेलर को अच्छे से फिट कर दीजिए। हल्का हल्का ठोक दीजिए क्योंकि नया धुरा है, थोड़ा टाइट भी हो सकता है।
कितना जी? हाँ सीट होगी छोटी होती है।
हल्के हल्के टाइट ठोकने के बाद में हमारा इम्पेलर फिट हो चुका है। और इसमें वही नट लगाएंगे ताकि यहाँ से इधर उधर खुल ना सके।
नहीं बा ये पद रगड़ी गो
अच्छे से टाइट कर दिए। देख सकते हैं उल्टा ही चूड़ी, उल्टा को टाइट किया जा रहा है। इसकी पंखे की जो चूड़ियाँ जो इसकी होती हैं वो उसे उल्टा वही होती हैं। तो हमारा ये कंप्लीट हो चुका है पंखा, देख सकते हैं आप।
थोड़ी बहुत। जले बारी नहीं रही
देख सकते हैं थोड़ा थोड़ा टाइट हो सकता है, नया पूरा सिस्टम नया है तो थोड़ा टाइट होने के विकल्प हैं।
जले हवा नहीं घुसी तले।
ये हमारा इसमें हल्का हल्का ग्रीस इस पे लगा देंगे ताकि ये सीट पे जब प्लेट में कसा जाए तो यहाँ से लीक ना हो। तो ग्रीस के इस्तेमाल ज़रूर कर लें ताकि यहाँ से लीक ना हो। तो हम चलो इसे बॉडी पे सेट करवाते हैं, फिर हमारा वीडियो संपूर्ण होता है। आपको अच्छे से ग्रीस का जो होल होता है वो ऊपर की तरफ रखना है, जिस जगह से एंट्री पॉइंट लगाते हैं। और पंद्रह नंबर के इसमें सारे बोल्ट होते हैं, इसे बोल्ट को सारे बोल्ट हल्के हल्के हथौड़ी की मदद से चिपकाने के बाद प्लेट को हल्के हल्के पंद्रह नंबर के नंबर रिंग पाना से आप सभी बोल्ट को टाइट कर दें अच्छे से। तो हमारा पंखा पूरा संपूर्ण फिट हो चुका है। वीडियो आपको कैसा लगा हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें ताकि आपको संपूर्ण जानकारी मैंने देने का प्रयास किया। अगर किसी भी समस्या से आप परेशान हैं तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। यहाँ से आप ग्रीस को फिट कर लगा सकते हैं। तो पूरा संपूर्ण वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं हम अगले वीडियो में।